पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौर के निर्देशानुसार एवं कमल मौर्य, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक दीपक नायक, एसडीओपी सेवढ़ा के संयुक्त मार्गदर्शन में थाना प्रभारी इंदरगढ़ परमानंद शर्मा द्वारा मुखबिर की सूचना पर वर्ष के अंतिम दिन पचोखरा नहर की पुलिया से सात वर्षों से फरार चल रहे चालीस हजार के इनामी बदमाश को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार इंदरगढ़ थाना प्रभारी परमानंद शर्मा को सूचना मिली कि एक संदिग्ध व्यक्ति पचोखरा नहर पर हथियार सहित खड़ा हुआ है और वह किसी गंभीर अपराध को कारित करने की नियत से खड़ा हुआ है। सूचना पर टीआई परमानंद शर्मा मैं पुलिस बल के साथ स्थल पर बताए गए स्थल पर पहुंचे तो पुलिस को देखकर एक व्यक्ति भागने लगा, जिसे घेराबंदी कर गिरफ्तार किया गया। तलाशी लेने पर पकड़े गए बदमाश के पास एक बंदूक और एक तमंचा 315 बोर जब्त किया गया। थाना प्रभारी परमानंद शर्मा ने बताया कि लंबे समय से पुलिस को चकमा दे रहे चालीस हजार रुपए के इनामी बदमाश सगुन उर्फ भूरा पुत्र नत्थूराम केवट उम्र 35 साल निवासी कुलैथ थाना लाल जिला दतिया कोई गंभीर वारदात करने की नीयत से घूम रहा था। तलाशी लेने पर बदमाश के पास से अवैध रूप से हथियार, एक बंदूक व एक 315 बोर का तमंचा और 315 बोर के जिंदा कारतूस रखे पाए जाने से गिरफ्तार किया गया।